Hello friend, welcome to my YouTube channel. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग जो हैं डेली शाम पाँच बजे important question of GK GS करते हैं। किसके लिए? असम राइफल्स के एग्ज़ाम के लिए। तो आज भी हम लोग असम राइफल्स के एग्ज़ाम के लिए important question of GK GS करेंगे, जिसका जो है पार्ट सिक्स होगा आज। आज कौन सा होगा? आज हम लोग का पार्ट सिक्स होगा। इससे पहले जो है हम लोग पाँच क्लास कर चुके हैं, ठीक। जो लोग नहीं देखे उस क्लास को आप लोग जाकर देख लीजिए, चैनल पर जो है आप लोग को मिल जाएगा उसका video. और एक और बात, आप लोगों को इस क्लास का पीडीएफ जो है हम कल से प्रोवाइड कर चुके हैं। कल टेलीग्राम ग्रुप में हम पीडीएफ डाल चुके हैं। जिन लोगों को नहीं मिला वो टेलीग्राम ग्रुप में जाकर ज्वाइन हो जाइए। अगर आप लोग को भी ज्वाइन होना है तो आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और किसी भी प्रकार की आपको समस्या हो, प्रॉब्लम हो, हमसे बात करना हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारे इंस्टाग्राम का आईडी है अपडेट जी के जीरो एट, वहाँ पर भी आप लोग जाकर फॉलो कर दीजिए और मैसेज कीजिएगा तो हम आपका रिप्लाई जरूर देंगे। एक और बात, आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और video अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और इस क्लास को जितना हो सके अपने दोस्तों में सबसे पहले आप लोग शेयर कीजिए। अभी सबसे पहले आप लोग शेयर कीजिए, हम अभी थोड़ा वेट करते हैं, शेयर कीजिए आप लोग और कमेंट करके जल्दी जल्दी आप लोग बताइए कि ये क्लास जो है आप लोग के लिए कितना कितना इम्पोर्टेंट है या फिर नहीं है। जल्दी से आप लोग पहले शेयर कीजिए इस सेशन को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है आप लोग के लिए। ये क्लास आप लोग का जो है डेली शाम पाँच बजे होता है, तो प्लीज़ आप लोग जो है इस क्लास को शेयर कीजिए। बताइए तीन चार लोग ही आप लोग क्लास में बने हुए हैं, तीन चार लोग से नहीं होगा, आप लोग कम से कम दस पंद्रह बीस लाइए क्लास में, लाइव लाइए सभी को, ठीक। तो जल्दी से शेयर कीजिए, आप लोग शेयर करते रहिए। चलिए हम तब तक क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज जो भी है हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं, डेली जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करते हैं, आज भी हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही करने वाले हैं। तो प्लीज़ आप लोग शेयर कीजिए, हम देख रहे हैं आप लोग शेयर करते हैं कि नहीं। दस पंद्रह से दो तीन से नहीं होगा, कम से कम दस पंद्रह आप लोग को लाइव लाना पड़ेगा। तो पहला नंबर आज का क्वेश्चन क्या है देख लीजिए। पहला नंबर क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा फुटबॉल स्टेडियम कौन है? दुनिया का सबसे बड़ा सबसे बड़ा फुटबॉल स्टेडियम कौन है? रुंगराडो स्टेडियम। रुंगराडो स्टेडियम जो है दुनिया का सबसे बड़ा फुटबॉल स्टेडियम है और ये कहाँ पर है? उत्तर कोरिया। अब आपको कमेंट करके जल्दी बताइए आप लोग कि उत्तर कोरिया की राजधानी क्या है। उत्तर कोरिया की राजधानी क्या है आप लोग अभी कमेंट करके जल्दी से बताइए। कमेंट करके जैसे बताइए कि उत्तर कोरिया की राजधानी क्या है, कमेंट करके आप लोग बताइए। हम चलते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन पर। तब तक नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है सेकंड नंबर, इसरो की स्थापना कब हुआ था? इसरो का स्थापना जो है कब हुआ था? तो इसका उत्तर हो जाएगा पंद्रह अगस्त 1969।
फिफ्टीन अगस्त 1969 को इसरो की स्थापना हुई थी। सेकंड नंबर हो गया। अब चलते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन में। थर्ड नंबर क्वेश्चन है आज का डीआरडीओ। इस अभी सेकंड नंबर में क्या पढ़े? इसरो। इसरो की स्थापना कब हुई थी? 15 अगस्त 1969, 15 अगस्त 1969। थर्ड नंबर में है डीआरडीओ की स्थापना कब हुआ था? डीआरडीओ का स्थापना कब हुआ था? तो इसका है उत्तर 1958 में डीआरडीओ का स्थापना हुआ था। Fourth number question, fourth number question है FIFA football, FIFA football cup की शुरुआत कब हुई थी? फीफा फुटबॉल कप की शुरुआत कब हुई थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा 1930, 1930 में, 1930 में फीफा फुटबॉल कप की शुरुआत हुई थी। देखिए बहुत ही आराम आराम से पढ़ा रहे हैं, उसी तरह से आपको भी याद करना है पूरी अच्छे तरीके से, ठीक। और, और भी अभी आप लोग को कहीं से भी जीके का क्वेश्चन मिले तो उन लोगों को भी जो है क्वेश्चन को याद कर लीजिए, ठीक। हमसे जितना हो सके हम आप लोग को करा रहे हैं। फोर्थ नंबर में हम लोग पढ़ लिए कि फीफा फुटबॉल कप की शुरुआत कब हुई थी? 1930 ईस्वी में। आप लोग क्लास को शेयर करते रहिए। फाइव नंबर क्वेश्चन में क्या है? विटामिन के। विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा फिलोक्विनोन। फिलोक्विनोन जो है विटामिन के का रासायनिक नाम है। Six number question, six number question में है मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य क्या होता है? मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य नृत्य क्या होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा मणिपुरी, मणिपुरी जो है मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य होता है। Seven number question, seven number question है गोदावरी नदी की लंबाई कितनी है? गोदावरी नदी की लंबाई कितनी है? तो 1465 किलोमीटर। 1465 किलोमीटर क्या है गोदावरी नदी की लंबाई। इससे हम कल क्लास में आप लोग कराए थे गंगा नदी की लंबाई कितना है, आप लोग कमेंट करके बताइए तो आप लोग को देखते हैं कि आप लोग याद किए हैं कि नहीं कि गंगा नदी की लंबाई कितनी होती है। कल हम आप लोग को ये क्वेश्चन करा चुके हैं, कमेंट करके बताइए, अभी हम चेक करते हैं। सेवन नंबर में गोदावरी नदी की लंबाई कितनी है? 1465 किलोमीटर। एट नंबर में, एट नंबर क्वेश्चन में है जम्मू कश्मीर का संविधान कब अपनाया गया था? जम्मू कश्मीर का संविधान कब अपनाया गया था? तो उन्नीस सौ छप्पन, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में जम्मू कश्मीर का संविधान अपनाया गया था। Nine number question, nine number question में है, नाइन नंबर क्वेश्चन में खो खो खेल में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? खो खो खेल में प्रत्येक टीम, टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा नौ खिलाड़ी होते हैं प्रत्येक टीम में। जिस तरह से क्रिकेट में ग्यारह होते हैं प्रत्येक टीम में, इधर ग्यारह उधर ग्यारह, दोनों टीम में ग्यारह ग्यारह होते हैं। उसी तरह खो खो में भी जो है एक टीम में नौ होते हैं, फिर अगला टीम में भी नौ होगा। टेन नंबर क्वेश्चन, इलेवन नहीं टेन, टेन नंबर क्वेश्चन में है अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बेसबॉल जो है अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है। हम जो है बेकार बेकार का क्वेश्चन नहीं कराते हैं, आप लोग देख ही रहे हैं कितना इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग करा रहे हैं। जो इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में आ सकते हैं वही हम क्वेश्चन आपके लिए लाए हैं। इलेवन नंबर क्वेश्चन, और दो तीन क्वेश्चन नहीं लाते हैं, टोटल डेली हम आप लोग के लिए ट्वेंटी क्वेश्चन लाते हैं जो कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ही रहता है। Eleven number question, eleven number question में है वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? चार सौ अड़तालीस। इससे पहले जो है तीन सौ पंचानवे की छः, तीन सौ पचानवे ही था लगता है। अभी जो है वर्तमान में चार सौ अड़तालीस है वर्तमान में अनुच्छेद article. Twelve number, twelve number question में है आपातकालीन का प्रावधान। आपातकालीन का प्रावधान यानी कि इमरजेंसी जो हमारे देश में लागू होता है वो किस देश, किस देश से अपनाया गया है? तो वो जर्मनी देश से जो है हमारे देश भारतीय संविधान में मतलब अपनाया गया है आपातकालीन का प्रावधान जर्मनी के संविधान से। Thirty number question, thirty number question में है गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? गौतम बुद्ध, बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो इसका उत्तर हो जाएगा सिद्धार्थ। सिद्धार्थ जो है गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था। Fourteen number question, fourteen number question में है इथेनॉल, इथेनॉल का अनुसूत्र क्या होता है? तो इसका अनुसूत्र होता है इथेनॉल का C two H six O, C two H six O होता है इथेनॉल का अनुसूत्र। Fifteen number question, fifteen number question में है भारतीय संविधान के भाग दो का संबंध किससे है? भारतीय संविधान के भाग दो का संबंध किससे है? तो किससे है? नागरिकता, नागरिकता से यानी सिटीजनशिप से है, नागरिकता से है। भारतीय संविधान के भाग दो का संबंध नागरिकता से है। Sixteen number question, sixteen number question ये देखिए, ये क्वेश्चन आपको कराए हुए थे लेकिन हम आपको डेट नहीं बताएं। चाय की खेती सर्वप्रथम कब हुई थी? 1835 में। हम ये क्वेश्चन आप लोग को कराए थे कि चाय की खेती जो है सर्वप्रथम किस राज्य में हुई थी, तो आपको बताए थे कि असम राज्य में हुई थी, बल्कि ये नहीं बताए थे कि किस वर्ष हुई थी। ठीक, तो वो हुआ है था 1835 में सर्वप्रथम जो है चाय की खेती हुई थी। आपको क्वेश्चन भी मालूम है इसका कि ये कहाँ किस राज्य में हुई थी, असम में। अब ये भी मालूम चल गया वर्ष 1835 में। Seventeen number question, seventeen number question में है आवृत्ति का एसआई मात्रक, आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? इसका उत्तर हो जाएगा हर्ट्ज। हर्ट्ज जो है आवृत्ति का एसआई, एसआई मात्रक होता है।
Eighteen number question, eighteen number question में है राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? ठीक, तो इसका उत्तर हो जाएगा 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। और इस पर भी हम एक क्वेश्चन पूछना चाहते हैं कि राष्ट्रीय एकता दिवस कब कब से मनाया जा रहा है, पहली बार कब मनाया गया था? आपको ये क्वेश्चन हम करा चुके हैं, आप लोग अभी कमेंट करके बताइए, हम लोग देखते हैं कि कितने लोग जो है बता पाते हैं इसका आंसर कि राष्ट्रीय एकता दिवस जो है पहली बार कब मनाया गया था। पहली बार ये क्वेश्चन हम करा चुके हैं आपको पिछले क्लास में। 19 नंबर क्वेश्चन में है W H O, W H O का बारे में आप लोग जानते हैं, वर्ल्ड, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका उत्तर हो जाएगा जिनेवा। जिनेवा एक शहर है जो कि न्यूजीलैंड में, न्यूजीलैंड में सॉरी सॉरी स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड में है जिनेवा। जिनेवा कहाँ है? स्विट्जरलैंड में। 19 नंबर का आप लोगों को समझ में आया कि डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा में, स्विट्जरलैंड में ये शहर है जिनेवा। आज का last number question twenty number question, twenty number question में है स्वीडन की राजधानी क्या है? स्वीडन की राजधानी क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा स्टॉकहोम। स्टॉकहोम जो है स्वीडन की राजधानी है, स्वीडन देश की राजधानी क्या है? स्टॉकहोम। तो यही था हमारा आज का 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके जीएस क्वेश्चन जो कि आपके असम राइफल्स के रिटन एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो आप लोग जो है इस क्लास को अच्छे तरीके से जितने क्वेश्चन कराए हैं याद कर लीजिएगा, और इससे पहले जितने भी क्लास हुए हैं पार्ट 1 2 3 4 5 तक हम लोग पार्ट कर चुके हैं, ये हमारा 6 पार्ट था। तो जो लोग जो है पार्ट 5 तक नहीं देखे हैं वो लोग जाकर क्लास को देख लीजिए, हमारे चैनल पर वीडियो आपको मिल जाएगा। और एक और बात, आप लोग जो है इस क्लास को जितना हो सके शेयर कीजिए, प्लीज़ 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 हम आपसे हाथ जोड़कर आपको जितना हो सके शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, क्योंकि उन लोगों का भी एग्ज़ाम होगा असम राइफल्स का, जिनका भी एग्ज़ाम होगा उनको शेयर कीजिए, उन लोगों को भी जो है ये क्लास हेल्प करेगा। तो आप लोग जो है इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं, आप लोग खुद ही देख रहे हैं, हम खुद नहीं बोलेंगे, आप लोग ही बताइए कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि नहीं। तो और भी अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो आप लोग हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम पर भी मैसेज कर दीजिएगा, आपको इसका पीडीएफ जो है टेलीग्राम पर हम 2 से 3 घंटा में प्रोवाइड करा देंगे, आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, प्रोवाइड हो जाएगा आप लोग का पीडीएफ। कल भी हम पीडीएफ प्रोवाइड करा चुके हैं। तो चलिए मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम।